हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो गाइस आज आपको हम बताएंगे you know उर्दू में ये जो है you know थोड़ा सा इसको निकालता हूँ मैं, प पा पी, यानी कि ये पी है क्योंकि इस पे इसको लंबा नहीं खींचेंगे, इसको लंबा खींचेंगे और ये उर्दू उर्दू में लिखेंगे इसको हम, ये हिंदी की you know प वाली barakhadi है। तो ये है छोटी ई की मात्रा पी, यह है बड़ी की मात्रा पी, है ना। इसी तरीके से पू छोटा ओ की मात्रा है, ये पू बड़ा ओ की मात्रा है। इस तरीके से प्री पे पे पो प पंग पंख पह, सॉरी सॉरी यह है पह, है ना, आहा की मात्रा है पह, ठीक है। तो गाइस चलिए फिर हमारे साथ बने रहिए और देखिए हमारी इस पूरी वीडियो को और देखते हैं इसको। तो गाइस मेन चीज़ मैं बताऊंगा, जैसे ये प पा पी ये तो दिखाऊंगा ही दिखाऊंगा, है ना, लिखकर। और दूसरी चीज़ ये बताऊंगा इस वीडियो में कि प से उर्दू में किस तरह से कोई शब्द लिखेंगे, है ना, और कोशिश करेंगे ज़्यादातर शब्दों के मायने हो, यानी कि कोई काल्पनिक शब्द ना हो, शब्द ना हो, और जो काल्पनिक होगा उसके सामने या उसके साथ मैं बताऊंगा कि ये काल्पनिक है, यानी कि you know fictitious word है, ठीक है, जिसका कोई मतलब नहीं है। बहरहाल अब हम लिखते हैं प। तो उर्दू में प साउंड के लिए जैसे हिंदी में लिखा है उर्दू में लिखते हैं, ये पे तो होता ही है, ये तो आप जानते हैं, इसके नीचे तीन नुक्ता है, ये तो आप जानते हैं, ज़बर लगा दीजिए, ठीक है गाइस। और जब हम लिखते हैं राइटिंग के साथ तो मैं आपको बताना चाहूँगा, जब हम उर्दू में लिखते हैं मिला के, तो इस बड़े वाले पे को गाइस इसको हम शॉर्ट कर देते हैं और इसको या तो ऐसे लिखते हैं या फिर इसको ऐसे लिखते हैं, ठीक है। और ज़बर ऊपर ही आता है। और एक चीज़ आप ये देखेंगे कि इसमें भी तीन नुक्ते हैं, इसमें भी तीन नुक्ते हैं, तो यानी इसका इधर वाला शॉर्ट ले लेते हैं, ठीक है, इधर वाला काट लेते हैं इसको, है ना, कैंची से काटिए या कलम से काटिए, काटना तो कैसे भी पड़ेगा ही शॉर्ट करने के लिए, ठीक। तो बहरहाल अब कार्यक्रम शुरू करते हैं। तो गाइस ये हो गया प, है ना। अब हम आपको बताने वाले हैं ये है पा। तो देखिए प का यानी पे का शॉर्ट फॉर्म और अलिफ और ये ज़बर, तो ये गाइस हो गया, जैसे हिंदी में यहाँ लिखा हुआ है पा, प पे आ की मात्रा, ठीक है, तो ये बन गया पा। इसी तरीके से यहाँ पे बन गया पा। अब गाइस ये देखिए पा पे छोटी ई की मात्रा पी, तो पे लिख कर और छोटी ई की मात्रा यानी ये ज़ेर है, तो ज़ेर क्या काम करता है, छोटी की मात्रा ही काम करता है, ठीक है। बड़ी ई की मात्रा भी बनाता है, कैसे, देखिए अभी जैसे इसमें लिखा है पी, तो देखिए अब यहाँ पे प शॉर्ट फॉर्म खड़ा हो जाएगा, जैसे ऐसे खड़ा हो गया और फिर छोटी ये मिला दिया, तो इस इस पे का है ना तीन नुक्ता ये रहा और ये के साथ और ये ज़ेर लगा देंगे, तो ये ज़ेर जो यहाँ है, अब यहाँ पे ये और ज़ेर मिलकर बड़ी ई की मात्रा उर्दू में इस तरह से काम करता है, बड़ी ई की मात्रा के तौर पर, ठीक है। तो ये हो गया पी, है ना। और इससे एक वर्ड भी लिखवाएंगे एग्जाम्पल के तौर पे, तो आपको इसका मतलब ये है कि वीडियो पूरी देखनी पड़ेगी भैया जी, ठीक है। अब देखते हैं गाइस पा पे छोटों की मात्रा पू, तो देखिए गाइस पे और पेश लगा दिया। तो पेश ने क्या काम किया, छोटा की मात्रा कर लिया, है ना। और यहाँ पे पे किसी मिल के, किसी के साथ मिल के नहीं लिखा जा रहा, तो इसलिए मैं पूरा बड़ा का बड़ा लिख रहा हूँ, है ना। ठीक है गाइस। और गाइस एक चीज़ मैं बता दूं कि एक वीडियो मैंने बनाई थी, उसमें मैंने बताया था और उसका मैं लिंक भी दे दूंगा, है ना, कि you know Urdu letters के, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म्स, शॉर्ट फॉर्म्स, है ना, तो आपको बताऊंगा ज़रूर। पा पे छोटा की मात्रा, अ, अभी ये बड़ा ओ की मात्रा है तो ये हो जाएगा अब पू। तो पू लिखने के लिए गाइस देखिए पा का शॉर्ट फॉर्म, क्योंकि वाव मिलाना है इसमें, पा का शॉर्ट फॉर्म और ये वाव, और गाइस यहाँ पे उल्टा पेश, ठीक है। यह क्या है, उल्टा पेश। यह क्या है, यह है यू नो पेश, ओनली पेश, you can say only पेश। और ये उल्टा पेश यानी और लंबा खींचेगा, यानी जैसे कि ये पू है तो ये पू, है ना, मैंने ज़्यादा लंबा खींच दिया लगता है। अब गाइस यहाँ आते हैं तो देखते हैं ये र साउंड पैदा करता है, पा पे र प्री, तो प्री ऐसे लिखते हैं, पे पे ज़ेर, रे पे ज़ेर। यहाँ पे पे मैंने शॉर्ट क्यों लिखा, क्योंकि मैंने बताया था आपको गाइस कि जब पे मिलकर लिखा जाएगा किसी भी तरह से उर्दू में तो उसका शॉर्ट फॉर्म ही प्रयोग करेंगे, लेकिन तीन नुक्ते ज़रूर आएंगे नीचे, जैसे यहाँ पे नीचे आए थे, ठीक है, उसी तरीके से यहाँ नीचे आए, ठीक है। सो गाइस ये प्री लिखा है तो मैंने उर्दू में प्री लिख दिया। अब आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं पा पे एक ही मात्रा होता है तो ये बन जाता है पे। तो पे लिखने के लिए देखिए क्या करेंगे, पे का शॉर्ट फॉर्म बड़ी ये, और ये पे या तो यहाँ लिख दो, मैं यहाँ लिख देता हूँ नीचे, है ना, यहाँ भी लिख सकते हैं, यहाँ जगह नहीं है तो यहाँ थोड़ा लिख देते हैं, ज़्यादा अच्छा लगता है। और उसके बाद गाइस ज़ेर लगा देंगे। अब गाइस ये हो गया बड़ी ये को जोड़ के और ज़ेर लगाते हैं तो ये साउंड कैसा बनाता है, एक ए की मात्रा, पे पे। अब आगे देखते हैं इस पे, तो देखते हैं हमें आई की मात्रा है, ये ए की मात्रा था, ये आई की मात्रा है, तो ये बनता है पाए। तो देखिए सब कुछ सेम रहेगा, बस ज़बर लिख देंगे यहाँ पे, है ना गाइस, ठीक गाइस। तो गाइस आप समझ सकते हैं, you know that very well, बहुत ही ज़्यादा अच्छे से। पा पे जब ओ की मात्रा आती है तो ये क्या बन जाता है, देखिए कैसे लिखते हैं, पे का शॉर्ट फॉर्म वाव, पे का शॉर्ट फॉर्म वाव, और ये हो गया पेश। तो गाइस मैंने बताया था ये पे वाव पेश पो यानी ओ की मात्रा बनाता है उर्दू में, लेकिन यहाँ पे जो पे वाव यहाँ पे भी है, लेकिन यहाँ पे उल्टा पेश लगा तो यहाँ पे क्या बन जाता है, पू, है ना। तो गाइस आप समझ सकते हैं। अब पाव, जब आप पाव बनाएंगे गाइस तो मैं आपको बताना और समझाना ये चाहूँगा कि पाव कैसे बनाते हैं। देखिए जैसे लिखा हुआ है सब कुछ ऐसे लिख दो, ठीक है। पे वाव ज़बर यहाँ लगा दो, ये बन जाएगा अब पाव। अगर पेश लगाते हैं सब कुछ पे वाव के साथ तो ये बन जाएगा पो, ज़बर लगाते हैं तो पाव, पो पाव पाव पो, ठीक है। प पे अंक की मात्रा बनती है तो ये पन बनाता है, तो ये पे का शॉर्ट फॉर्म ज़बर और नून, ये बन गया पन, ठीक है।
पनघट पे पानी निकालते हैं। ठीक है इस अब देखते हैं पह पह, ये प है है ना, और ये ह साउंड पैदा करता है। तो देखिए पे और छोटी है, पे और छोटी है ज़बर, तो ये बन गया पह। तो गाइस अब मैं एक बार पढ़ना शुरू करता हूँ, इधर से करता हूँ, ठीक है। पे पे जब ज़बर आया तो पे पे जब ज़बर आया तो प बन गया, है ना, ठीक है ना। और पे अलिफ ज़बर पा, ये पी छोटी है इसलिए छोटी की मात्रा है तो इसलिए यहाँ पे भी ज़ेर लगाएंगे सिर्फ और कुछ नहीं लगाएंगे। पी, यहाँ पे छोटी ये लगा दिया ज़ेर भी लगा दिया तो ये बन गया पी। ये पे पे पेश लगाया सिंपल तो ये पू, ये पे वाव उल्टा पेश पू, ये क्या बन गया गाइस, आप समझ सकते हैं गाइस। पे पे ज़ेर, रे पे ज़ेर प्री, जैसे यहाँ प्री लिखा हुआ है, ठीक है। पे बड़ी ये और ज़ेर, ये बन गया पे पे। इसे एक वर्ड भी लिखवाएंगे, है ना, आप you know तो ये वीडियो देर तक देखना है, यानी कि पूरा देखना है। पे बड़ी ये और ज़बर पै पै, ठीक है। तो गाइस पा पे वाव और पेश लगाया सिर्फ तो क्या बन गया पो, है ना। पे वाव ज़बर लगा दिया, यहाँ पे पेश था तो पो बन गया, यहाँ पे ज़बर आया तो ये बन गया पाव पाव, है ना, पाव। अब ये पन, पा पे अंक की मात्रा है लेकिन उर्दू में नून पूरा लिखेंगे हैं, पन पे नून ज़बर पन, पनघट जब लिखेंगे तो ये पन का यूज़ करेंगे, ठीक है। पंखे में भी, तो इसको मैं लिख के दिखाऊंगा पंखा कैसे लिखते हैं, you know that very well. Okay guys, हमारे साथ बने रहिए गाइस। तो देखिए पा, ये छोटी है, छोटी है, मैं आपको बताना चाहूँगा, मैं अभी बताऊँगा आपको बाद में। पे पे जब ये लगता है हिंदी में पा पे, तो इस तरह से पे का शॉर्ट फॉर्म और छोटी है का शॉर्ट फॉर्म और ज़बर लगाते तो ये बन जाता है पह, जैसे कि ये साउंड पह बना रहा है। आप इन पे सब पे एक एक वर्ड लिखते हैं एग्जाम्पल के तौर पे, तो हमारे साथ बने रहिए गाइस। जो जो मैंने बताया इसका हम यूज़ करते हुए एक एक वर्ड लिखेंगे, ठीक है, उर्दू में। और you know एक वर्ड है जैसे कि कहते हैं ना ये पंछी के पर हैं, तो पे ज़बर और रे, ठीक है, ये हो गया पर, है ना। या ये भी कहते हैं कि पर मैं क्या करूं, है ना, थोड़ा गंदा सा हो गया था इसलिए मैंने दोबारा लिख दिया। पे रे ज़बर पर, यहाँ पे प यूज़ हो गया, ठीक। अब देखते हैं आगे, तो देखेंगे आप यहाँ लिखा है पा, ठीक है। तो एक वर्ड है you know, चले आना तुम पान की दुकान पे साढ़े तीन बजे। तो ये देखिए पान लिखने के लिए पा लिखेंगे और नून और ये ज़बर। तो गाइस ये हो गया पान, जो कि साढ़े तीन बजे बुलाया है, ठीक है, किसी ने किसी को। अब देखते हैं गाइस पा पे छोटी की मात्रा लगता है तो ये बन जाता है पी। तो आपने सुना होगा जब कागज़ को उड़ते हैं कागज़, या जब दफ्तर में जाते हैं तो बहुत सारे कागज़ों में पिन लगता है ताकि उड़े नहीं, या तो स्टेपलर मानते हैं या फिर स्टेपलर ना हो तो पिन लगाते हैं, ठीक है। तो पिन देखिए ऐसे लिखते हैं, पा पे ज़ेर और नून के साथ ये बन गया पिन। ये पी हमने यहाँ पे यूज़ कर लिया, ठीक। यही बताने का मकसद और मतलब भी है, है ना। हम बताते भी जा रहे हैं, लिखते भी जा रहे हैं। सबसे बड़ी बात है हम लिख के बता रहे हैं ना, वो भी लाइव, यानी कि इस वक्त तो लाइव है, हो सकता है आपके पास रिकॉर्डेड वीडियो जाए, है ना, ठीक। तो पा पे छोटी ई की मात्रा, प पे ये के साथ ज़ेर लगाते हैं तो ये बन जाता है हिंदी में सेम ऐसे ही पी। और गाइस तो हम लिखते हैं you know एक you know English में बोलते हैं मंडे और हिंदी में बोलते हैं सोमवार और उर्दू में बोलते हैं पीर। पे ये रे, पे का तीन नुक्ता, ये का दो नुक्ता, ज़ेर। और मैं बता दूं गाइस, यह बात बताना ही भूल गया कि ये जो ये होता है ना, इसका शॉर्ट फॉर्म ये होता है, ठीक है, इसको यही बोलते हैं। और ये बड़ी ये का भी शॉर्ट फॉर्म ये होता है। ये कब होता है? जब हम मिला के लिखते हैं, ठीक। सो गाइस आप समझ सकते हैं बहुत ही ज़्यादा अच्छे से, है ना। तो ये बन गया you know पीर, पे ये ज़ेर, पे ये ज़ेर, पी और ये रे यानी रा, कुछ लोग रा कहते हैं लेकिन रा जो बोलते हैं वो अरबिक में बोलते हैं, रे बोलते हैं उर्दू में। तो पीर हो गया ये। अब गाइस बात करते हैं you know प पे छोटा की मात्रा है, छोटा ऊ की मात्रा है पु, है ना। तो आप सोचिए समझिए क्या लिख सकते हैं। तो एक वर्ड है you know उर्दू में जब आप पढ़ते हैं तो ये आता है कि फिल इन द ब्लैंक्स, तो इसको उर्दू में बोलते हैं खाली जगह को पुर कीजिए, ठीक है। तो पुर मतलब भरना, पे पे पेश और रे, तो ये बन गया पुर, है ना। अब गाइस हम देखते हैं बहुत ही ज़्यादा अच्छे से, पा पे बड़ा ऊ की मात्रा है और यहाँ पे पू मैंने बताया था किस तरह से बनता है। तो अब देखिए इस पू को लेकर आपने सुना होगा कि पंडित जी ने पूजा कराई, तो पूजा जो है, है ना, पूजा पा पे इस तरीके से पूरा पू हो गया और ये जी वाली ज़बर जा। तो जब पूजा उर्दू में कभी आपको लिखना हो तो इस तरीके से पूजा लिख सकते हैं, है ना। अब गाइस अब देखिए यह है प्री, पे पे ज़ेर, रे पे ज़ेर, प्री। तो गाइस प्री लिखने के लिए you know English में प्री का मतलब होता है पहले, पे पे ज़ेर रे पे ज़ेर, ये हो गया प्री। और इसी को हम इंग्लिश में लिखें प्री, है ना। तो गाइस इसका फ़िलहाल तो कोई मतलब लग, लग नहीं रहा है मेरी, मेरी को, ठीक है, लेकिन आप इसको ऐसे ही लिख लीजिए प्री, जहाँ पे यूज़ आएगा उस तो उस इसको मतलब इस तरह से मिला देना अगले वर्ड से या अगले किसी लेटर से, ठीक है। अब you know पे, पा पे बड़ी ये जोड़ा और ज़ेर लगा दिया, ये हो गया पे। तो एक वर्ड सुना होगा आपने, पेड़। मेरे घर के आंगन में एक नीम का पेड़ है जिससे मैं गर्मियों में बैठकर बहुत ही अच्छे से वहाँ पे स्टडी करता हूँ, ठीक है। तो पेड़, पे ये ड़े, पे ये और ये ड़े, है ना। यहाँ पे ज़ेर लगाएंगे तभी जाके ये पे बनेगा। तो पे ये मैंने कहा था अभी आपको कि बड़ी ये का भी शॉर्ट फॉर्म ये होता है, है ना। तो ये बन गया पेड़, ठीक है। अब गाइस आपको आते हैं बताते हैं, ये देखिए ये जो you know मैं आपको बताना चाहूँगा पय, तो पे ये और रे, तो पे ये और ये, ये और ज़बर, पे ये और ज़बर, ये हो गया पै और रे जोड़ दिया। अगर आपको सही से नहीं लिख रहा है तो मैं आपको यहाँ से दोबारा लिखता हूँ, पैर लिखता हूँ, पे ये रे, पे का तीन नुक्ता, ये का दो नुक्ता, ज़बर। तो ये जो बताया था बड़ी ये का भी शॉर्ट फॉर्म यही होता है, तो ये बन गया पैर, ठीक है, पैर, जैसे हिंदी में पै बनाते हैं ना, तो इसी में इसी तरह से उर्दू में पै इस तरह से बनता है, ठीक है। यहाँ पे फुल फॉर्म है बड़ी ये, यहाँ पे बड़ी बड़ी ये क्या है, शॉर्ट फॉर्म आ गया है ना, क्योंकि बड़ी ये जो है गाइस ये इस तरह से हो जाता है, बड़ी ये और छोटी ये इस तरह से हो जाता है। तो ये आपको मानने समझने वाली है, देखने वाली बात है, है ना, ठीक है। अगर आपको नहीं दिखा तो दोबारा दिखाता हूँ। बड़ी ए का शॉर्ट फॉर्म ये होता है, है ना, और छोटी ए का भी शॉर्ट फॉर्म ये होता है, जब मिला के लिखते हैं उर्दू में तब, ठीक। तो गाइस आपके सामने एक वर्ड है you know पो, तो इससे मिलता जुलता एक वर्ड है, आपने देखा होगा बिजली का खंभे को बोलते हैं पोल। तो पोल कैसे लिखेंगे, देखिए पे वाव और पेश, ये हो गया पो, और ये लाम लगा दिया, लाम की आवाज़ ला जैसी होती है, तो ये हो गया पोल, ठीक है। ये तीन नुक्ते हैं, तीन नुक्ते को या तो ऐसे बना दीजिए या फिर ऐसे बना दीजिए, है ना, एक ही बात है, ठीक है। अब गाइस देखते हैं you know very well पौ। अब पौ का प्रयोग करते हुए यानी कि यूज़ इस्तेमाल करते हुए एक वर्ड लिखते हैं पौ। जैसा आपने सुना होगा कि कोई पूछता है कि भैया कितना टाइम हुआ, तो आप बताते हैं पौन बज रहा है भैया, यानी कि इसका मतलब हुआ कि एक बजने में पंद्रह मिनट कम है, ठीक है, ठीक है, सेवेंटी फाइव परसेंट है ना, यानी पच्चीस कम है उसमें, पच्चीस मिनट कम है। तो देखिए पे का शॉर्ट फॉर्म वाव, पे वाव ज़बर, ये हो गया पाव, और नून लिख दिया हटके, क्योंकि वाव से कोई वर्ड लिखा नहीं जाता मिला के, है ना। तो ये हो गया, अगर वाव पहले आए तब तो ये हो गया पौन, ठीक। अब गाइस अगर हाँ एक नाम आता है हिंदी में you know बहुत लोगों का पवन, तो पे वाव, लेकिन यहाँ पे क्या करेंगे, पे पे ज़बर, वाव पे ज़बर, नून पे कुछ नहीं, तो ये तब ये पवन होगा, है ना, अगर वाव पे ज़बर देंगे, और अगर वाव पे ज़बर नहीं देंगे तो ये पौन होगा, ठीक है, पौन है ना, और पवन है ना, ये चीज़ें अलग अलग हो जाती हैं, ज़बर ज़ेर का फ़र्क बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है, ठीक है। अब गाइस देखते हैं पन। तो जैसे कि पंखा हिंदी में लिखते हैं गाइस, इसी तरीके से हम लिखेंगे पंखा उर्दू में। तो देखिए पे नून और काफ दो चश्मी है और अलिफ, तो पे नून ज़बर पन और खा, यहाँ पे भी ज़बर है, दो चाहे मत दो, ठीक है, लेकिन अभी आप नए हैं तो आपको देना पड़ेगा, है ना। लेकिन बाद में जब उर्दू पढ़ते लिखते आपको थोड़ा सा वक्त हो जाएगा तो आप सब सीख जाएंगे, फिर आपको ख़ुद ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि ज़बर ज़ेर देना है या नहीं देना है, ठीक है, कहीं कहीं दे सकते हैं। बहरहाल पह, ये जो एक वर्ड है you know पह, इसका प्रयोग क्या करेंगे आप, सपहर, ये बोलते हैं ना सपहर, तो पहर लिखने के लिए, सॉरी थोड़ा सा ही ख़राब हो गई, इंक फैल गई है ना, दोबारा लिखते हैं। पहर लिखने के लिए देखिए पे छोटी है और रे, तो पे और छोटी है ये हो गया पह, पह हर, पहर, ठीक है। लेकिन पहर यह नहीं है, हमें ये हे पे भी यहाँ पे ज़बर है, है ना। आ, जैसे कि रुपया या पह, अब मैं आपको पह लिख के ऐसी छोड़ देता हूँ, जहाँ जहाँ इसका यूज़ हो पह करके वहाँ इसका आप यूज़ कर सकते हैं उर्दू में, ठीक है। और मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ कि हिंदी में जैसे पह के लिए ये होता है, लेकिन उर्दू में यही रहेगा। किस वाले पह के लिए? इस वाले पह के लिए, ठीक है। इस वाले पह के लिए भी यही रहेगा और इस वाले पह के लिए भी यही रहेगा, ठीक है, उर्दू में। लेकिन हिंदी में एक पह ये रहा, एक पह ये रहा, ठीक। सो गाइस, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद ही आई होगी, और अगर पसंद आई तो प्लीज़ उन तक पहुँचाएँ जिसको उर्दू सीखनी है या जिसको आप जानते हैं कि वो उर्दू की वीडियो तलाश करता है लेकिन उसको अच्छी उर्दू की वीडियो नहीं मिलती हैं, तो उन तक पहुँचाइए और शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसे लगी। अगर अच्छी लगी तो बताइए, ख़राब लगी तो भी बताइए, लाइक डिसलाइक दोनों कीजिए। चलिए फिर मिलते हैं आपसे, बाय बाय, टेक केयर।